Very very good evening to all of you. तो आज national income की बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, क्योंकि आज की क्लास में आप समझेंगे कि फॉर्मूला किस तरीके से national income में क्रिएट करते हैं और national income के जो टर्म्स हैं उसको किस तरीके से रीड करते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे आप अपने सामने स्क्रीन पर देखें तो बहुत सारे आपको इस तरह के देखने को आपको मिलते हैं, like NDP at FC, GNP at MP, NNP at FC, NNP at MP, GNP at FC, NGP at MP, NDP at MP. तो इस तरीके से आपको बहुत सारे टर्म्स national income में देखने को मिलते हैं। सभी चीज अलग-अलग है, ये सब कुछ बिल्कुल एक दूसरे से डिफरेंट है, लेकिन आप इसको समझें। मैं आपको सबसे पहले यही एडवाइस करूंगा कि जो पीछे क्लासेस हमारी हुई हैं, जिसके अंदर मैंने आपको डेप्रिसिएशन का रोल बताया था, जिसके अंदर मैंने आपको एनएफआईए का रोल समझाया है और मैंने आपको एनआईटी का रोल समझाया है। पहले आप पिछली क्लासेस में जाकर के उन चीज़ों को अच्छे से समझ लें, उसके बाद ही इस क्लासेस को आप समझ पाएंगे, अदरवाइज इस क्लास को आपको समझने में बहुत दिक्कत होगी। ठीक है, देखिए मेरे सामने जो बच्चे जुड़े हुए हैं, जो बच्चे लाइव हैं, जो पेड में हैं, ज-, जाहिर सी बात है लास्ट क्लास में मेरे सामने जुड़े हुए थे तो ये अच्छे से समझ पाएंगे, तो मैं कंटिन्यू करता हूँ इसको। हाँ जी, सबसे पहले आपके मन में सवाल तो ये आया कि सर फॉर्मूला बनाना तो बात की बात है, पहले तो हमें यही नहीं मालूम कि हम इसको रीड क्या करें, इनकी फुल फॉर्म क्या है, किस तरीके से इसको हम पढ़ें। तो आइए मैं सबसे पहले आपको एक बात बता देता हूँ कि इसको कैसे आपको रीड करना है। पहले समझते हैं इस चीज़ को। जैसे मान लीजिए सबसे पहले आप रीड कैसे करेंगे, तो हमेशा जो तीन लेटर होते हैं, देख रहे हैं आप सब में कितने चीज़ें हैं, तीन लेटर हैं, सब में एक चीज़ कॉमन है। अगर आप देखें तो सब में तीन लेटर हैं, एक तो आपका first, second and third. P तो आपका हर जगह कॉमन है, अगर आप पी की बात करें तो पी आपको हर जगह कॉमन मिलेगा, ये पी आपको हर जगह कॉमन मिलेगा, पी आपको ये हर जगह कॉमन मिलेगा। इसको लेकर के तो कोई चिंता का विषय नहीं होना चाहिए। मैं बता देता हूं कि पी स्टैंड फॉर क्या होता है। P stand for product, product समझे या नहीं समझे बच्चे? तो पी क्या होता है, प्रोडक्ट होता है। तो सबसे पहले आपके मन में पी से रिलेटेड कोई भी दुविधा नहीं होनी चाहिए, क्लियर है। अब तीन लेटर मैं किसकी बात कर रहा हूं, मैं फिर से बता देता हूं तीन लेटर कौन-कौन से हैं। ये first letter, second letter and third letter, first letter, second letter and third letter, first letter, second letter and आपका थर्ड लेटर।
First letter, second letter and third letter, first second and third. सिर्फ आपको इन तीन लेटर पे फोकस करना है, इसलिए मैं आपको यहां पर सबसे पहले इन तीन लेटर के बारे में ही बता, बता देता हूं कि तीन लेटर कौन से क्या होते हैं। देखिएगा, ऑलवेज ध्यान रखें इस बात का कि जो फर्स्ट लेटर है आपका, फर्स्ट लेटर दो चीजों को डिनोट कर सकता है, अगर जी और एन। तो G stand for first letter आपका, या तो जो फर्स्ट लेटर होगा या तो वो आपके ग्रॉस को रिप्रेजेंट करेगा या फिर वो आपके नेट को रिप्रेजेंट करेगा। फर्स्ट लेटर, ये बात ध्यान रखिएगा। तो फर्स्ट लेटर पे दो ही आपको, फर्स्ट पे आपको दो ही लेटर मिल सकते हैं, या तो जी या फिर आपको इन दोनों में से कोई एक मिल सकता है एन। तो जी मीन्स आपका ग्रॉस और एन मतलब आपका क्या हो गया, नेट हो गया। एक एक बातें बताऊंगा, बड़े पेशेंस से बस देखते जाइए, सब कुछ समझ में आएगा आपको। अगर मैं सेकंड लेटर की बात करूंगा, क्लियर है, तो सेकंड लेटर पे आपको दो लेटर, आपको सेकंड नंबर पे आपको दो लेटर देखने को, दोनों में से कोई एक लेटर देखने को मिल सकता है, एक आपका डी और एक आपका एन। तो सेकंड लेटर पे जो आपका डी होगा तो डी स्टैंड फॉर आपका डोमेस्टिक होगा, डी स्टैंड फॉर डोमेस्टिक होगा, और आपका एन से आपका जो है यहां पर नेशनल बनता है। क्लियर है। और आपका एक लेटर है आपका पी जो कि कॉमन है प्रोडक्ट, मेरी बात समझे, क्लियर है। तो थर्ड लेटर की मैं बात कर रहा हूं, थर्ड में नंबर पे, चलिए थर्ड पे मैं आपको यहां पर एक बात और क्लियर कर देता हूं कि थर्ड पर आपको जो है दो चीजें देखने को मिलेंगी। थर्ड पे तो वैसे आपको पता है कि पी कॉमन है, चलिए मैं बता देता हूं आपको कि आप चार लेटर मान लीजिए, ठीक है, कोई बात नहीं। तो पी, अब पी स्टैंड फॉर क्या होगा आपका, पी स्टैंड फॉर होगा प्रोडक्ट। क्लियर है, समझ गए। मैं इन सबको क्या कर देता हूं, मैं आपसे एक बता देता हूं कि चलिए चार लेटर का मैंने बना दिया टोटल, ताकि आप कोई कंफ्यूज नहीं रहेंगे। First, second, third and four, third and four, third and four, third and four. Clear है जी। ये पी थर्ड और ये फोर है, ये थर्ड है, ये फोर है, ये थर्ड है और ये पूरा फोर है। तो अब आपकी बारी है कि सर फोर्थ लेटर पे क्या हो सकता है। डियर फोर्थ लेटर पे आपको जो है दो चीजें देखने को मिलेगी। फोर्थ लेटर पे, फोर्थ लेटर पे एक आपका जो है एफ सी, फोर्थ लेटर की मैं बात कर रहा हूं। फोर्थ लेटर पे आपको दो चीज देखने को मिलेगी, एक आपको या तो एफ सी या तो आपको एम पी देखने को मिलेगा। बात समझे। बात करता हूं एफ सी मीन्स क्या होगा आपका, फैक्टर कॉस्ट। पहले मैं आपको रीड करना सिखा रहा हूं, ठीक है, उसके बाद मैं आपको बाद में बताऊंगा कि कैसे फॉर्मूला बनाते हैं। मार्केट प्राइस, पहले आप रीड करना सीख लीजिए।
अब आपको समझ में आया? तो फर्स्ट लेटर ग्रॉस या नेट को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है जी। सेकंड लेटर आपका डोमेस्टिक या नेशनल को रिप्रेजेंट करेगा, और थर्ड तो P, P stand for product, and fourth letter आपका जो है आपका एफसी या एमपी होगा। एफसी मीन फैक्टर कॉस्ट और एमपी मतलब मार्केट प्राइस। पहले इन चीज़ों को आप अपने माइंड में स्टोर कर लें। 10 सेकंड के लिए मैं आपको समय दे रहा हूं, 10 सेकंड का समय आप इस बात को स्टोर करें, देन मैं आपसे वो पूरा का पूरा लिखवाऊंगा कि चलिए इसको लिखें ये क्या है। देखिए जरा, तो आपको अच्छे से पता लग गया कि टोटल आप किसी भी चीज को देखेंगे national income में तो चार आपके जो है मैंने उसमें नंबर में डिसाइड कर दिया है। फर्स्ट ऑलवेज आपका ग्रॉस या नेट को रिप्रेजेंट करेगा, सेकंड नंबर का आपका हमेशा आपका डोमेस्टिक एंड नेशनल को रिप्रेजेंट करेगा, third P for product always रहेगा, और फोर्थ पर आपका एमपी हो सकता है या फिर आपका एफसी मतलब आपका मार्केट प्राइस या फिर फैक्टर कॉस्ट। अब चलिए इसको लिखते किस तरीके से, अब आपको रीड करना मैं सिखा रहा था, तो अब जरा आप, आप मुझे बोलेंगे, क्लियर है, बोलेंगे या कमेंट में आप लिखेंगे मेरे साथ साथ। मैंने फॉर एग्जांपल लिखा यहां पर आपके सामने जीडीपी एट एमपी, इसको बोलते हैं एट एमपी। तो बताइए फुल फॉर्म क्या हुआ इसका, बताएं जरा आप, आप, आप जो है कमेंट में लिख के इस चीज को साथ साथ, ठीक है। तो जी पहला लेटर किसके लिए होता है, ग्रॉस या नेट, तो यहां तो क्या हो जाएगा, ये ग्रॉस हो गया, इसको बोलेंगे ग्रॉस। डी सेकंड लेटर होता है या तो डोमेस्टिक या तो होता है नेशनल, तो सेकंड लेटर पे हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया डोमेस्टिक। और थर्ड लेटर ऑलवेज क्या होता है हमारा प्रोडक्ट, और हमारे पास में एमपी एट मार्केट प्राइस। बात समझे जी, रीड करना आपको आया। पहले आप ये बताइए, gross domestic product at market price, clear है ना, बिल्कुल सही, क्लियर है। चलिए अब मैं और भी यहाँ पे लिख रहा हूँ, आप पहले प्रैक्टिस कर लेते ना। अब हम मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आपका G N P at M P, इसको जरा लिखें, आप क्या लिखेंगे, फर्स्ट लेटर तो ग्रॉस और नेट, तो यहाँ पर भी क्या लिखेंगे आप, यहाँ पर भी आप लिखेंगे ग्रॉस एंड सेकंड आपका या तो नेशनल होता है या तो डोमेस्टिक होता है, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे इसके लिए नेशनल और P stand for product and आपका एट मार्केट प्राइस। बात समझ गए, क्लियर है। चलिए अगर मैं यहां पर ये लिख दूं, इसको लिख के फटाफट NDP at FC, NDP at FC को आप क्या रीड करेंगे जरा बोलो। एनडीपी एट एफसी की पूरा पूरा आप इसको क्या लिखेंगे, एन फर्स्ट लेटर आपका होता है या तो ग्रॉस या तो नेट, तो एन यहाँ पे स्टैंड फॉर क्या है, नेट है। सेकंड लेटर पे जब नेट होता है ना तब वो नेशनल, सेकंड लेटर पे जब आपका एन होता है तो वो नेशनल बनता है। यहां पर आपका हो गया डोमेस्टिक, क्लियर है? और पी फॉर प्रोडक्ट एंड यहाँ पर F C means at factor cost, at factor cost. इस बात को समझे, क्लियर है? अब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ किसकी, इसी तरीके से हम बात करते हैं। क्या लिखा आपने इसके बारे में? Net national product at factor cost, बिल्कुल करेक्ट। नेट नेशनल नहीं, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है बेटा, हाँ domestic product at factor cost, ठीक है जी, हम्म बिल्कुल सही। नेशनल डोमेस्टिक प्रोडक्ट बच्चे गलत है, फर्स्ट लेटर पे ये जो आपका डोमेस्टिक और नेशनल, जो डोमेस्टिक मतलब जो घरेलू और नेशनल मतलब राष्ट्रीय, ये आपका जो है ना सेकंड लेटर के लिए रहता है। फर्स्ट पे या तो नेट होगा या तो आपका ग्रॉस वर्ड यूज होगा फर्स्ट पे। हम्म ठीक है, अब राजलक्ष्मी ठीक है, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर आपसे ये जानना चाहता हूँ, जरा आप इसको लिखिए N N P at M P, इसको क्या लिखेंगे आप जरा बताइए। N N P at M P को आप क्या लिखेंगे? N N P at M P को आप क्या लिखेंगे? दो तीन चीजें हैं, उसको आप लिख लीजिए। देखिए बच्चे यहां पर क्या है आपके पास में N N P at M P, इसका क्या मतलब है आपके पास में एन फर्स्ट लेटर है तो ये बताएगा नेट, एंड सेकंड पे एन का मतलब होता है नेशनल, थर्ड तो ऑलवेज प्रोडक्ट होता है, and at market price, at market price. अब यहां पर देखें आप, एन फोर आपका net domestic product at market price, clear है जी, एट मार्केट प्राइस। चलिए यहां तो आपको रीड करना आ गया है, G stand for gross and N आपका क्या हो गया, सेकंड पे है तो नेशनल प्रोडक्ट, क्लियर है, at factor cost, at factor cost. तो अब आप सभी बच्चों को अच्छे से टर्म्स को रीड करना आ गया, ये बताइए पढ़ना आ गया सबको अच्छे से? टर्म को अब आप रीड कर सकते हैं, बताएं जरा। ठीक है, अब आप अच्छे से इसको रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं थोड़ा सा आपको और आपको आगे लेकर के जाता हूँ और इस बात को मैं बार-बार आपको अवेयर करवाऊंगा कि मैंने एक बात को पहले ही ऑलरेडी लिखवा दिया है और आप भी इस बात को जानेंगे कि फ-, जो आपके पास में मैंने बताया था कि फर्स्ट लेटर जो है आपका किसको रिप्रेजेंट करता है, फर्स्ट लेटर जो है आपका किसको रिप्रेजेंट करता है, या तो ग्रॉस को या तो नेट को, ठीक है। अब मुझे बताइए इसमें से कि डेप किसमें इंक्लूड होता है, आप ये बताएँ, कमेंट करके बताएँ। फर्स्ट लेटर हमेशा ध्यान रखना बच्चे, कभी भी फर्स्ट लेटर को चेंज करना हो ना, हमेशा ध्यान रखना फर्स्ट लेटर को चेंज करना हो तो आप किस हथियार का इस्तेमाल करेंगे। ऑलवेज फर्स्ट लेटर को चेंज करने के लिए आप जिस भी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे इसका आप ध्यान रखेंगे कि आप ऑलवेज डेप से चेंज कर सकते हैं। डेप्रिसिएशन का यूज आप ऑलवेज फर्स्ट लेटर को चेंज करने के लिए करोगे, एक बात ध्यान रखिएगा। डेप्रिसिएशन का सेकंड लेटर को चेंज करना या फोर्थ लेटर को चेंज करने के लिए यूज नहीं होगा, थर्ड लेटर तो कभी चेंज होता ही नहीं है। तो आपको पता लगा डेप का रोल कहाँ है, डेप का रोल कहाँ है, आप मुझे एक बात बताएँ कहाँ पर है डेप का रोल फर्स्ट लेटर को चेंज करने में। और मुझे एक बात बताइए कि डेप किसमें होता है। आप एक बात और यहां से अच्छे से क्लियर बता दें मुझे, आपको ये पता है कि ग्रॉस में डेप शामिल होता है या नहीं होता है? ग्रॉस में डेप इंक्लूड होता है, पता है ना आपको। और नेट के अंदर डेप इंक्लूड नहीं होता है। ये छोटी-छोटी बातें अभी आपको लगेगा सर क्या बता रहे हैं आप, लेकिन आपका, आपको लगेगा कितना आसान हो गया। और हमेशा ध्यान रखिएगा कि कभी भी अगर आपको फर्स्ट लेटर में कोई भी चेंजेस करना हो आपको, तो किसका आप इस्तेमाल करेंगे, आप इसमें ऑलवेज किसका इस्तेमाल करेंगे, फर्स्ट लेटर को चेंज करने के लिए आपका डेप का यूज होगा, डेप्रिसिएशन का यूज होगा। इसको हम जो है डेप्रिसिएशन को क्या-क्या बोलते हैं ये भी ध्यान रखिएगा। डेप को हम जो है, अ, एक तो ये बोलते ही बोलते हैं, इसका एक ऑल्टरनेट नाम और है, वो है कंजम्पशन, डेप्रिसिएशन को consumption of fixed capital, fixed capital, clear है। मूल्य ह्रास और स्थायी, स्थायी पूंजी का उपभोग, इसको क्या बोलेंगे हम, स्थायी पूंजी का उपभोग, उपयोग हो गया ये तो गलती से, कोई काफी टाइम हो गया हिंदी लिखने की आदत नहीं रही है, उपभोग। क्लियर है जी, बात समझे। डेप्रिसिएशन का अल्टरनेट नेम क्या है, कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल, मतलब जो फिक्स कैपिटल का कंजम्पशन हो रहा है, वो जो उसको जो टूट फूट आ रहा है, घिसावट आ रहा है, उसे बोलता है कंजम्पशन फिक्स कैपिटल। हमेशा ध्यान रहेगा, क्लियर है। चलिए यहां पर आप थोड़े से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लें। हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा, हमेशा ध्यान रखिएगा, जो फाइंड करना है लेफ्ट में और जो गिवन है वो राइट में। क्लियर है। मैं फिर से आपको बोल देता हूं, ये बात ध्यान रखें, हर एक बात लिख पाऊंगा। जो फाइंड, मुझे पता है आप लोगों के बारहवीं के अंदर पूरा एक कोर्स आपने अच्छे से किया होगा, एक national income ही टॉपिक ऐसा होगा, सभी हंड्रेड परसेंट ये बात नहीं है, बट मैक्सिमम बच्चों के साथ में कि यही चैप्टर थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट इसने नहीं किया होगा, बट वो आप भूल जाइए, अब आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। जो फाइंड करना है, जो फाइंड करना है उसे लेफ्ट में रखेंगे, ध्यान रखिएगा, लेफ्ट में रखेंगे, और जो गिवन है, जो गिवन है उसे ऑलवेज राइट में रखेंगे, ऑलवेज राइट में रखेंगे। मेरी बात समझे मैं क्या कहना चाह रहा हूं? एग्जाम्पल के लिए आप मुझे बताएंगे बच्चे, मैंने लिख दिया डोमेस्टिक और फर्स्ट लेटर है ये, ठीक है ना, क्लियर है, फर्स्ट लेटर है ये, नेट है, आप कंफ्यूज ना, मैं लिख देता हूं नेट एंड डोमेस्टिक। अब बताइए मुझे इसमें से फाइंड क्या कर रहा हूं मैं, आप बताएं मुझे पहले मैं फाइंड क्या कर रहा हूं यहां पर, डोमेस्टिक फाइंड कर रहा हूं यहां पर मैं, या फिर मैं यहां पर सॉरी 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 जी हाँ जी, फर्स्ट लेटर की बात है। बताइए जरा मैं फाइंड क्या कर रहा हूं यहां पर, ग्रॉस फाइंड कर रहा हूं यहां पर, यहां पर मैं नेट फाइंड कर रहा हूं। बताएं जरा क्या चीज मैं यहां पर फाइंड कर रहा हूं, ग्रॉस या फिर नेट? क्या फाइंड कर रहा हूं यहां पर मैं, ग्रॉस या फिर नेट? जल्दी से कमेंट करें यार, क्विक रिस्पॉन्स करें। अब आ रही आवाज आपको? देखिएगा मैं यहां पर जो है फाइंड क्या कर रहा हूं बच्चे, यहां पर मैं जो फाइंड कर रहा हूं वो मैं फाइंड कर रहा हूं ग्रॉस, ठीक है, और नेट गिवन है, और जो आप फाइंड कर रहे हैं आपका फोकस उस पर आ जाना चाहिए, इसलिए मैंने यहां पर एक अपने मन में रखने के लिए पल के लिए स्टार बना दिया लेफ्ट, समझाने के लिए, पेपर में आपको नहीं बनाना स्टार। अब आप बताइए फर्स्ट लेटर को चेंज करने में किसका यूज होता है? ऑलवेज डेप्रिसिएशन का, और किसी का कोई इस्तेमाल नहीं होगा। तो अब आप देखिएगा डेप्रिसिएशन क्या करेंगे आप, दो ही गुणा भाग तो होता नहीं है इस चैप्टर में, जमा होता है या तो घटा होता है, और जो भी काम करेंगे ये कहां करेंगे आप, जहां पर चीजें आपको गिवन है वहां पर कोई काम करोगे। काम कहां होगा? काम आपका यहां होगा, जो भी कुछ करना है इधर करो, ये तो आपको फाइंड ही करना है।
इसमें जो जोड़ घटा कर करके आपको ये बनाना होगा लेफ्ट वाला। अब फर्स्ट लेटर को चेंज कर रहे हो, डेप का यूज होता है। अब गुणा भाग तो होगा नहीं, तो डेप या तो ऐड होगा, डेप या तो सब्ट्रैक्ट होगा। अब सवाल यह है कि हमें कैसे पता लगेगा कि डेप को प्लस करना है या डेप को माइनस करना है। तो आपका फोकस लेफ्ट वाले पे रहना चाहिए कि लेफ्ट वाले से पूछो, भाई साहब आपके पास में डेप है क्या, आपके पास में डेप है? अगर ये कहता है हाँ मेरे में डेप शामिल है तो इसको भी दे दो। ये कहता है नहीं नहीं मेरे पे डेप नहीं है तो इसको मत दो, इसमें से माइनस कर दो। तो इससे पूछते हैं ग्रॉस क्या आप में डेप इंक्लूड है? कहता जी हाँ मैं इंक्लूड रखता हूं। तो बस फिर क्या करेंगे, प्लस डेप कर देंगे, कहानी खत्म। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? कोई डाउट? चलिए और मैं आपसे पूछता हूं, जैसे मान लीजिए कि यहां पे मैंने लिखा, फर्स्ट लेटर लिख रहा हूं एन, और यहां पर लिखा मैंने जी। अब बताइए क्या फाइंड करना है और क्या गिवन है, ये बताइए जरा। तो यहां पर मुझे फाइंड क्या करना है, यहां पर मुझे लेफ्ट वाला फाइंड करना है, मींस नेट फाइंड करना है, और ये गिवन है। अब इससे फर्स्ट लेटर को चेंज कर रहे हैं तो ऑलवेज फर्स्ट लेटर में तो डेप का यूज करेंगे। तो पूछते हैं इससे, इससे पूछेंगे लेफ्ट वाले से, उससे नहीं, इससे। आप में डेप इंक्लूड होता है? कहता नहीं मैं डेप को इंक्लूड नहीं रखता, तो नहीं रखता तो इसमें से माइनस डेप कर देंगे। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? क्लियर है? बात समझे? कोई डाउट किसी बच्चे को? तो आगे बढ़े। चलिए इसी तरीके से अब मैं आगे आता हूं सेकंड लेटर के ऊपर, अपनी कहानी सेकंड लेटर के ऊपर मैं लेकर के आता हूं बेटा। सेकंड लेटर में आप देखेंगे यहां पर कि दो वर्ड होते हैं हमारे पास में, या तो हमारे पास में डोमेस्टिक होता है, डी डोमेस्टिक, या फिर एन सेकंड लेटर पे है तो उसका मतलब नेशनल होता है। क्लियर है? अब आप मेरे पहले वो बताएंगे जो डोमेस्टिक, इसमें हमेशा यूज किसका होता है, हमेशा ध्यान रखना सेकंड लेटर में कभी भी चेंजेस करना हो तो एन एफ आई ए, खैर N F I F A भी बोलते हैं लोग, बट आप एन एफ आई ए भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो डोमेस्टिक में सबसे पहले मैं बात करूंगा क्या इसमें एन एफ आई ए शामिल होता है, तो मैं लिख देता हूं इन बातों को कि इसमें डोमेस्टिक में इसमें एन एफ आई ए इंक्लूड नहीं होता है, नहीं होता है। ये बात मैं पहले भी लिखवा चुका हूं, बट फिर से लिख लीजिए। और इसमें इसमें एन एफ आई ए इंक्लूड होता है। क्लियर है? नेशनल, इसमें एनएफआईए इंक्लूड नहीं होता है और इसमें एनएफआईए इंक्लूड होता है। और कभी भी सेकंड लेटर को चेंज करोगे तो किसका यूज करोगे आप? आप ऑलवेज किसका यूज करेंगे? आप ऑलवेज यूज करेंगे एनएफआईए का। आपको एनएफआईए के बारे में तो पता ही है कैसे क्रिएट होता है, भैया बता चुका हूं मैं आपको एनएफआईए कैसे बनता है। कैसे बनता है NFIA? Factor income from abroad minus factor income to abroad. मेरी बात समझे? वो प्लस भी होगा तो जोड़ना है, माइनस होगा तो वैसे करना है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? खैर मैं अब एनएफआई पे नहीं जाऊंगा, ऑलरेडी मैं इसकी एक क्लास अलग से मैंने आपको दे दी है, ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं मैं। तो चलिए मेरा सवाल आपके सामने फिर से वैसे ही खड़ा हो जाता है बच्चे। यहां पर मैं लिख रहा हूं डोमेस्टिक, डोमेस्टिक, डोमेस्टिक और राइट में मैं लिख रहा हूं नेशनल। अब प्यारे बच्चों ये बता दो मुझे कि क्या फाइंड करना है और क्या गिवन है। बताइए जरा कि क्या फाइंड करना है और क्या गिवन है, बताओ जल्दी से बताओ कि क्या फाइंड करना है और क्या गिवन है। बताएं जरा जल्दी से बताइए, बड़ा तेजी से और फुर्ती के साथ में जरा बता दें आप मुझे कि क्या फाइंड करना है और क्या गिवन है। क्विक रिस्पॉन्स करेंगे बच्चे, जल्दी से करो रिस्पॉन्स। चलो मैं बताऊं फिर। डोमेस्टिक फाइंड करना है, डोमेस्टिक एक बच्चा रिप्लाई करा है, हिना कह रही है कि नेशनल फाइंड करना है। बेटा लेफ्ट वाला फाइंड करना होता है ना हमें, समझे? कौन सा फाइंड करना होता है हमें? हमें लेफ्ट वाला फाइंड करना होता है ना, डोमेस्टिक फाइंड करना है, और राइट वाला गिवन होता है ऑलवेज, लिखते ही ऐसे हम, ठीक है। जो फाइंड करना होता है वो लेफ्ट में, जो गिवन है वो राइट में। अब बताइए कि इसमें यूज आप जो भी काम करेंगे कहाँ करेंगे, लेफ्ट पे करेंगे राइट पे करेंगे? जो भी काम करेंगे ऑब्वियसली कहाँ करेंगे, राइट साइड में करेंगे। जो फाइंड करना हो तो करना ही है, जो दिया हुआ है उसमें तो कुछ तोड़ जोड़ करके आप जो है चीजें बनाएंगे। अब वही बात है कि सेकंड लेटर है तो मैं डेप्ट के बारे में नहीं सोचूंगा, मैं सिर्फ फर्स्ट लेटर में सोचता हूँ डेप्ट के बारे में। क्लियर है? और हमें यही करना है। सेकंड लेटर कभी भी आ जाए आपके सामने, उसको चेंज करना हो तो आप यहाँ पर किसके बारे में आप प्लान करेंगे, यहाँ पर आप प्लान करेंगे एनएफआईए के बारे में। वही सवाल, क्या इसमें एनएफआईए होता है? इसमें एनएफआईए नहीं होता है, तो यहाँ पर भी नहीं रखना है एनएफआईए। मेरी बात समझे? क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? चलिए अब मैं आपसे फिर से वही एक सवाल खड़ा कर देता हूं आपके सामने, उम्मीद है आप बताएंगे कि इस बार आपको जो है नेशनल लेफ्ट पे और डोमेस्टिक राइट पे रखा है मैंने। जरा सा अब आप क्या करो, इसको चेंज करो, नेशनल को डोमेस्टिक में कन्वर्ट करो। कैसे करेंगे बताइए जरा जल्दी से, quick response and final answer आप करो इसका, जल्दी से करो। क्या करने वाले हैं आप यहां पर डोमेस्टिक के अंदर, जल्दी आंसर करें अपना।
हाँ जी, चलिए जरा देखें। आप देखेंगे सेकंड लेटर है तो भैया डेप का कोई रोल ही नहीं है, डेप के बारे में सोचना भी मत। सेकंड लेटर है तो यहाँ एनएफआईए का ही रोल होता है बस। अब वो ऐड या सब्ट्रैक्ट, इससे पूछेंगे लेफ्ट वाले से जो फाइंड करना है। भैया नेशनल आपके पास में एनएफआईए होता है, बिल्कुल होता है, तो क्या करेंगे, इसको भी दे देंगे प्लस एनएफआईए कर देंगे बच्चे। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है, ये बात समझ में आ गई? चलिए अब आगे हम पढ़ेंगे किसके बारे में। एक अब तो बस आपका रास्ता बहुत आसान हो गया है प्यारे बच्चे। अब हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं लाला? लाला अब हम पढ़ेंगे, कौन सा कलर लूँ जो थोड़ा सा और आपको अच्छा लगे? ये अच्छा लगेगा? लाइट आ रहा है इस पर। ग्रीन ले चुका, येलो ले चुका, ऑरेंज ले चुका हूँ, पिंक ही लेके चलते हैं। चलिए हाँ जी, देखिए एक हमारे पास में क्या है, मार्केट प्राइस, और एक क्या होता है हमारे पास में फैक्टर कॉस्ट। ठीक है, थर्ड लेटर की मैं बात कर रहा हूं, मेरी बात समझे? तो थर्ड लेटर की मैं बात कर रहा हूं यहां पर, तो एक मैं मार्केट प्राइस की बात करूंगा और एक मैं बात करूंगा फैक्टर कॉस्ट। हमेशा ध्यान रखिएगा थर्ड लेटर के लिए क्या बनता है, थर्ड लेटर को, थर्ड लेटर के लिए जिस चीज का इस्तेमाल किया जाएगा उसका नाम होता है NIT, stand for net indirect tax. क्या होता है? इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। मेरी बात समझे या नहीं समझे? एनआईटी कैसे बनता है बताया था ना मैंने आपको, कैसे बनता है, आपको मैंने पहले ऑलरेडी क्लासेस दी हुई हैं। ठीक है, indirect tax minus subsidies. Clear है जी, बात समझे? क्लियर है ना? इसको अप्रत्यक्ष कर और अनुदान कहते हैं। अब देखेंगे जरा हमारे पास में मार्केट प्राइस है और क्या ये फैक्टर कॉस्ट है। अब आप बताएंगे इस थर्ड लेटर को कभी भी, थर्ड नहीं सॉरी ये फोर्थ लेटर की मैं बात कर रहा हूं आपसे, फोर्थ लेटर की बात कर रहा हूं। थर्ड तो प्रोडक्ट रहता है, सेम होता है, कभी चेंज नहीं होता है। अब मैं बात करता हूं एनआईटी की। तो अब बताइए जरा कि इसमें सुंदर सुंदर लिखूंगा, चलिए इसमें एनआईटी शामिल, या शामिल छोड़ो, इसमें एनआईटी इंक्लूड होता है, ठीक है, और इसमें एनआईटी इंक्लूड नहीं होता है। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? ये बात ऑलरेडी चर्चा में आ चुकी है। अब ये देखो मेरे लाल को, देखो मानसी क्या फॉर्मूला बना दिया अपने आप। यही तो चीज मैं चाहता हूं। कब तक पढ़ाई को बोझ बना करके सर पे लेकर के घूमेंगे कि यार याद करना है, पेपर में करना है, एंजॉय कीजिए यार। यही तो मैं चाहता हूं बच्चों से कि बच्चे बिल्कुल बर्डन में ना रहे। क्लास देखे, कहानी खत्म, एक घंटा आप दे रहे हो मुझे, बात खत्म होगी ना, आप क्या ही पढ़ना, बस गो थ्रू हो जाओ एक बार। हाँ जी, तो अब मेरे इशारे को आप समझ चुके हैं कि फैक्टर कॉस्ट और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ मार्केट प्राइस। अब आप सबसे पहले मुझे क्रिएट करें, मुझे आपको पता ही लग गया कि मैं लेफ्ट फैक्टर कॉस्ट लिखा है तो फैक्टर कॉस्ट फाइंड करने की बात कर रहा हूँ, और राइट साइड में मैंने एमपी लिखा, मतलब एमपी मुझे गिवन है, तो मुझे जो भी चेंजेस करना है राइट साइड में करना है। तो जरा करें और जल्दी से बताएं आप मुझे यहाँ पर कि यहाँ पर इसमें क्या करना चाहिए। फोर्थ लेटर है तो इसमें तो आप भूल जाइए डेप्रिसिएशन का कोई रोल होगा, भूल जाइए एनएफआई का कोई रोल होगा, या रोल किस चीज का होगा मेरे लाल, यहाँ पे रोल होगा एनआईटी का, नेट इनडायरेक्ट टैक्स का, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर का। क्लियर है? जरा आप बताएं जरा यहाँ पर चेंज कर करके कि यहाँ पर क्या होने वाला है। बताओ भाई, भाई बताओ, क्लास में मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है? अभी तो मजा अभी नहीं आया, अभी आएगा ना एकदम से देखोगे ना मैजिक हो गया। अभी तो लग रहा है कि यार क्या छोटी छोटी चीज सीख रहे हैं, एकदम से अभी देखोगे बना दो, अब हैरान हो जाओगे यार आपने क्या कर दिया ये। बस ठीक पांच मिनट के अंदर ऐसा होने वाला है, आप हैरान हो जाओगे, अपने आप को छू के देखोगे यार मैं इतना चमत्कारी हूं क्या। बस पांच मिनट में आपको ऐसा लगने लगेगा। चलिए जी, अब देखिएगा फैक्टर कॉस्ट। अब बात है कि भैया फोर्थ लेटर है तो एनआईटी का यूज होगा। एनआईटी होता है? बिल्कुल भी नहीं होता है। नहीं होता ना भैया, नहीं होना चाहिए, नहीं का मतलब नहीं निकालो, बात समझे, क्लियर है। और इसी तरीके से अब अगर आप देखेंगे तो मैं लिखता हूं मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट, आपको ये फाइंड करना है, एनआईटी का यूज करना है, तो इसमें एनआईटी होता है या नहीं होता है पूछो कि भैया एनआईटी आप रखते हो अपने पास में, हाँ रखता हूं, तो भैया फिर आप क्यों चूकोगे, इसको दो ना फिर, मेरी बात समझे या नहीं समझे। अब मेरे प्यारे, अब बात है उस चमत्कार की जिसकी मैं आपको बारे में बता रहा था कि अब आप जो है बड़े अच्छे तरीके से एक चीज पे काम करने वाले मेरे लाल। G D P at F C equals to N N P at M P. देखिए भाई साहब, आपको क्या फाइंड करना है, आपको क्या फाइंड करना है जरा जल्दी से बता दें आप। अब आपको क्या फाइंड करना है, आपको यहां पर फाइंड क्या करना है बताएं जरा। आपको यहां पर फाइंड करना है जीडीपी एट एफसी फाइंड करना है, और गिवन क्या आपको, गिवन आपको एनएनपी एट एमपी है आपका, ठीक है, गिवन। अब आप कैसे करेंगे, आप एक एक लेटर, पहले फर्स्ट लेटर को चेंज करेंगे, फिर सेकंड लेटर को चेंज करेंगे, थर्ड तो चेंज होता नहीं, फिर फोर्थ को चेंज करेंगे, एक एक लेटर करते हुए चेंज करते चले जाओ। जब फर्स्ट लेटर को चेंज करोगे तो डैप का इस्तेमाल करना है, जब सेकंड का चेंज करोगे तो आपको एनएफआई का इस्तेमाल करना है, और जब फोर्थ का चेंज करोगे तो आपको एनआईटी का इस्तेमाल करना है। कैसे, जैसे पहले बताया मैंने वैसे। जल्दी से तेजी से आप जरा चेंज करके मुझे बताओ, क्लियर है? जल्दी से बताइए, पूरा का पूरा पूरा फॉर्मेट बनाइए आप इसका, पूरा लिख दीजिए एक बार में, क्या ऐड और क्या सब्ट्रैक्ट। जल्दी से क्विक फास्ट करें जरा, जल्दी से करें। चलिए मैच करेंगे भाई, दो ही बच्चे कमेंट कर रहे हैं, ये तो भैया गलत बात है, ये गलत बात है, आप आलस कर रहे हैं कमेंट करने में, ऐसे फिर आपको चीज़ें दिक्कत करेंगे। देखिएगा मैं पहले फर्स्ट लेटर चेंज करूंगा, फर्स्ट लेटर चेंज करेंगे तो किसका इस्तेमाल होगा, डैप का इस्तेमाल होगा, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग चलूंगा, लेफ्ट के अकॉर्डिंग। भैया डैप आप में पहले देखो डिफरेंट है, फर्स्ट लेटर डिफरेंट है, फर्स्ट लेटर डिफरेंट है, है तो चेंज करने की रिक्वायर्ड है। अगर सेम होता तो मुझे चेंज करने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती, ठीक है। तो फर्स्ट लेटर चेंज करेंगे, डैप का यूज होगा, डैप प्लस होगा या माइनस होगा, तो इसमें डैप होता है, फर्स्ट लेटर से पूछो, सिर्फ आप भूल जाओ बाकी भी है, फर्स्ट पे फोकस करो, डैप उसमें होता है तो प्लस क्या करोगे, डैप करोगे, ठीक है। अब सेकंड लेटर को चेंज करना है, तो सेकंड लेटर को कभी भी चेंज करते हैं तो एनएफआईए का यूज होता है, ठीक है। अब ये मेरे पास पे क्या डोमेस्टिक, तो क्या इससे पूछो, क्या आप अब बाकी भूल जाओ, सेकंड लेटर फोकस करो, क्या इसमें आपका एनएफआईए होता है, नहीं होता है, तो क्या करोगे, माइनस करोगे आप एनएफआईए। थर्ड का कोई रोल ही नहीं है, आइए फोर्थ पे, तो फोर्थ पे आएंगी तो क्या डिफरेंट है, तो चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, तो कैसे होगा, फोर्थ को चेंज करते तो एनआईटी का यूज होता है, तो इससे पूछे कि आप पे एनआईटी है, इस पे नहीं है एनआईटी, तो माइनस क्या करेंगे आप, एनआईटी करोगे। बताओ क्या रट्टा मारने की जरूरत है इसमें। तो भाई साहब हिना जी करती हैं कि plus DAP minus NFIA minus NIT, very good, बिल्कुल सही। यहाँ पर रविराज कहते हैं कि डैप ऐड कर दो, डैप को माइनस करने के लिए कहा है रविराज, आप यहाँ गलत है बस डैप को माइनस करने में, add DAP minus NF NIFT, NIFT नहीं बेटा एनएफआईए, ठीक है, माइनस एनआईटी, बिल्कुल correct. Add DAP minus NFIA minus NIT, बिल्कुल सही। भैया करण जी कह रहे हैं कि plus DAP minus NFIA minus NIT, भाई बताइए जरा, आप बताएं मुझे, क्या आपको लग रहा है कि कुछ आपने सीखा है, क्या आपको लग रहा है कि आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं है? मेरी बात समझे? अभी तो न्यूमेरिकल्स पे आएंगे ना, तो वहां पर हमें क्या फाइंड करना है लिखा रहेगा, और क्या गिवन है वो मैं बताऊंगा कि कैसे पता लगेगा। फिर आपको ये चीजें फॉर्मूला बनाना पड़ेगा ना, कितना ही याद कर लोगे आप, भूल जाओगे, कंफ्यूजन हो जाएगा, इसलिए समझाया है आपको। मेरी बात समझे, क्लियर है? चलिए अब आप करेंगे इस काम को।
चलिए जरा यहाँ पर फॉर्मूला क्रिएट करो आप, जल्दी से क्विक करो जरा, जल्दी करें इसको। इसमें मैंने बता दिया कि फर्स्ट लेटर क्या है आपका, बिल्कुल सेम है, तो कोई चेंज नहीं है, कोई चेंज करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, इससे डेप का कोई यहाँ रोल ही नहीं है। सेकंड लेटर डिफरेंट है तो यहाँ पर आप क्या करोगे, चेंज करोगे, और लेफ्ट के को नहीं चलेगा, वो भी एनएफआई का यूज होता है सेकंड लेटर में, तो इसमें एनएफआई होता है, तो यहाँ पर एनएफआई दे दिया। थर्ड का कोई रोल नहीं, फोर्थ लेटर सिमिलर है तो कोई चेंज की रिक्वायरमेंट नहीं है, प्लस एनएफआई होता। चलिए जरा अब इसको करें, आपके सामने क्वेश्चन है, जल्दी से थोड़ा फास्ट करें क्योंकि अगली कक्षा का समय आ चुका है। हाँ जी देखें जरा, तो यहाँ पर अगर हम करते हैं इस चीज को तो देखिएगा फर्स्ट लेटर अगर आप देखते हैं, फर्स्ट लेटर, तो फर्स्ट लेटर डिफरेंट है, चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, और किससे चेंज होगा, ये होगा फर्स्ट लेटर डेप से चेंज, तो इस पर डेप होता है, इसमें नहीं होता है डेप, तो क्या करेंगे आप, आप करेंगे minus dep. Second letter change करने की रिक्वायरमेंट है तो वो होता है एनएफआई, इस पे एनएफआई होता है, इस होता है इस पे, तो plus NFIA. Fourth letter की बात करते हैं, चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, डिफरेंट है, तो इसमें अब एनआईटी का यूज होना है, एनआईटी होता है इसके पास नहीं होता है, तो माइनस एनआईटी। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो minus dep plus NFIA minus NIT, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सही बच्चों का समझ में आया। तो आपको मैंने फॉर्मूला बनाना सिखा दिया, आगे मेरा और आपका काम दोनों का हो जाता है आसान। इस चैप्टर में मेरा समझाना आसान हो जाएगा, आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। क्लियर है जी? उम्मीद करते हैं कि आपको आज की क्लास अच्छे से समझ में आई होगी। समझ में नहीं आई होगी तो आप मुझे अपने मन से पुकारिएगा, मैं आपको आपके घर में आकर के भी आपको समझा दूंगा। क्लियर है? अगर आप, अ, घर में बैठे हैं, जहां भी हैं, पार्क में हैं, मार्केट में हैं, शॉपिंग मॉल में, जहां भी आप मुझे याद करेंगे, बस अपने अंतरात्मा से आप मुझे याद कीजिएगा, मैं वहां पर आपको जो है आकर के समझा दूंगा। Shiksha Dham का ऐप खोलिएगा, उसमें अपने कोर्स पे जाइएगा और इस वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, तो मैं आपके सामने साक्षात आ जाऊंगा। क्लियर है जी? सर हिंदी में आपने लिखा है, इसकी वजह से बहुत हेल्प मिलेगी हमें। ठीक है जी, क्लियर है जी? कोई डाउट?
कोई डाउट बच्चों? चलिए नेक्स्ट क्लासेस में फॉर्मेट पढ़ेंगे, उससे नेक्स्ट क्लासेस फॉर्मेट पढ़ के नेक्स्ट क्लासेस में ही न्यूमेरिकल को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। तो अगली कक्षा न्यूमेरिकल की कक्षा होगी, ठीक है जी।